मजबूरियां इनसान से क्या नहीं करवाती पर इरादे नेक और दिल में कुछ करने का जजबा हो तो सही रास्ते और मन्जिल मिल ही जाते हैं जी हाँ इसे से कहानी शुरू होती है यूथ विरांगनाओं के सेंटर में सिलाई सीख चुकी लड़की लक्ष्मी की जो की बेहत गरीब और पिछड़े वे इलाके से आई है लक्ष्मी अपनी नानी के घर रहती है और नानी के घर की हालत भी कोई ज़्यादा अच्छी नहीं है मैडम जी निकी जी घुंदी ये दि मुम्मी मेरे पास सोड के चली गई सी तो उसने वोधी गजैस निसी की भी मैं इनू पाला आपाल के नू मैं आठीमी जुमाती कर जिनना मेरा गजारा हो या उनना वो कर चुकी है इतु बाद मेरा गजारा ने सी करते विच्छी ली मैं अगेर पड़ा लूँगे मेरा गजारा नहीं होंता सी हो एक दिन उन्हें वहीं जेजे गलोनी में ही पता चला कि यहां यूथ विरांगनाय सिलाई प्रिशिक्षन केंद्र खोला गया है लक्ष्मे वहां सिलाई सीखने लगी और धीरे धीरे सिखाने वाले की महिनत और लक्ष्मी की लगन रंग लाई लेकिन अपनी महिनत वह लगन से इसने सिलाई सीखने लगी है और अपने गर में सिलाई करके कुछ पैसे भी कमा रही है यूथ विरांगनायों के इस परियास से आज लक्ष्मी कपड़े सील कर पैसे कमा रही है वह अब आतम निर्भर है उफ्मी कर गनायों तियों से इस सृ रहुन लेबकिया से स्थल आठसित्क्व लाई जीए विरांगनायों कर देंट लगन अस्टाए्ट थे भीत्स विपृस लोड़े वेश्गनायों से च्ट्स परियोस्न Michodar parl और www.youthvirangnay.org तैंक यू